गुजरात के वडोदरा में गर्मी का पारा लगातार चढ़ रहा है। इसी बीच खाद्य सुरक्षा विभाग द्वारा आम के व्यापारियों के दुकानों और गोदाम पर जांच की गई।
गर्मियों की सीजन को ध्यान में रखते हुए फिलहाल आम समेत के फलों की बिक्री बढ़ी है। ऐसे में वडोदरा में खंडेराव मार्केट में फ्रूट के बाजार में कॉरपोरेशन के खाद्य सुरक्षा विभाग द्वारा जांच की गई। खंडेराव मार्केट के पीछे वीराई माता के चौक में सिद्धनाथ रोड इलाके में फलों की जांच की गई। आम बेचने वाले व्यापारी केमिकल का इस्तेमाल कर आम को जल्दी से पकाते हैं। ऐसे में इन व्यापारियों द्वारा पकाई गई आम के सैंपल लेकर जांच की गई।
ઉનાળાની ઋતુમાં જે કેરીઓ કેરીનું જે વેચાણ થતું હોય છે, કેરીમાં લોકો પહેલાં કેલ્શિયમ કાર્બાઇડ જે વાપરતા હતા, હવે છેલ્લા બે ત્રણ વર્ષથી આ લોકો કેલ્શિયમ કાર્બાઇડના બદલે ઇથિલિન રાઇપનર નામની જે પડીકી આવે છે, જે એફએસએસએઆઈ એપ્રુવ છે, એ એનાથી જ પકવતા હોય છે. એનું ચેકિંગ લગભગ છથી સાત વાર કરવામાં આવ્યું છે. આજે પણ લોકો કહેતા હોય છે કે કેલ્શિયમ કાર્બાઇડ છે, તપાસ કરો, તપાસ કરો, એટલે આજે પણ તપાસ બે ટીમો બનાવીને અલગ અલગ જુદી જુદી વિસ્તારમાં આ ખંડેરાવ માર્કેટની પાછળ મોટી મોટી વખારો છે ને, જ્યાં કેરીનું વેચાણ થતું હોય, ત્યાં આપણે ઇન્સ્પેક્શનની કામગીરી કરી.
कुदरती या कृत्रिम आपदाओं से निपटने के लिए वडोदरा के म्युनिसिपल कमिश्नर दिलीप राणा ने दमकल विभाग के साथ एक विशेष बैठक की।
गुजरात के वडोदरा में म्यूनिसिपल कमिश्नर ने फायर ब्रिगेड के अधिकारियों के साथ बैठक कर आपात स्थिति से निपटने पर मार्गदर्शन दिया है। वडोदरा महानगर पालिका के म्युनिसिपल कमिश्नर दिलीप राणा की अध्यक्षता में एक विशेष मीटिंग आयोजित की गई। महानगर पालिका के खंडेराव मार्केट स्थित कार्यालय में फायर ब्रिगेड के अधिकारियों के साथ आयोजित इस बैठक में वडोदरा और आसपास की औद्योगिक इकाइयों में अगर मेजर एक्सीडेंट होते हैं तो किस तरह उन पर काबू पाया जाए, इन सभी की तैयारियों पर विचार विमर्श किया गया।
गुजरात के वडोदरा की ITM SLS बड़ौदा यूनिवर्सिटी में एक नया कोर्स लॉन्च होने जा रहा है, जिसकी जानकारी आज पत्रकार परिषद में दी गई। वडोदरा की ITM SLS यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ डिजाइन का कोर्स शुरू होने जा रहा है, जिसके बारे में जानकारी देने के लिए आज बड़ौदा रेजिडेंसी में पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया। कल शाम को कोर्स का ऑफिशियल लॉन्च होने जा रहा है। बैचलर ऑफ डिजाइन नाम का ये कोर्स चार साल का होगा, जिसमें इंटीरियर, फैशन, प्रोडक्ट और ग्राफिक डिजाइन जैसे सब्जेक्ट्स स्टूडेंट्स को सिखाए जाएंगे। इस कोर्स के बारे में स्कूल ऑफ डिजाइन की डीन डॉक्टर बीना संतोष ने जानकारी दी।
वडोदरा की ITM SLS Baroda यूनिवर्सिटी में एक और कोर्स ऐड होने जा रहा है, एक और कोर्स की लॉन्चिंग होने जा रही है और ये कोर्स है स्कूल ऑफ डिज़ाइनिंग, जहां पर डिज़ाइन से रिलेटेड सारे कोर्सेज स्टूडेंट्स को सिखाए जाएंगे।
और इसमें क्या खास होगा, किस तरह के सब्जेक्ट्स इसमें ऐड किए जाएंगे, इस बारे में जानते हैं डॉक्टर बीना संतोष से।
स्कूल ऑफ डिज़ाइन बेसिकली हम लोग इस साल लॉन्च कर रहे हैं। ये हमारा पहला साल है स्कूल ऑफ डिज़ाइन का और हम चार प्रोग्राम्स के साथ लॉन्च कर रहे हैं school of design. School of, uh, design में आपको चार प्रोग्राम्स मिलेंगे, वो है graphic, fashion, product and interior design. Unique ये है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं, ये, अ, नॉर्मली एक लॉन्च जब होता है, एक स्कूल खुलता है, हम सोशल मीडिया से जानते हैं, हम, अ, आसपास लोगों से बात करके जानते हैं, बट ये हमने एक अलग तरीका सोचा है। हमने एक, अ, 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 इवेंट, अ, मैनेजमेंट वाले हैं, अ, रॉ टू रनवे, उनके साथ कोलैब करके we are trying to basically show, uh, do a fashion showcase and also a greet and meet. It is, design is not only about fashion, design is about everything that is around us. तो हमारे पास बहुत सारे लोग होंगे जो आसपास, अ, हमारे साथ ग्रीट एंड मीट वाले, अ, फैशन शो के बाद जो ग्रीट एंड मीट होगा उसमें काफ़ी सारे लोग होंगे जो कि डिज़ाइन फ्रेटर्निटी से होंगे। सो एक अपॉर्चुनिटी होगी कि हम एक दूसरे को जानें और एक दूसरे के साथ बढ़े, सबका साथ सबका विकास। हमारे यूएसपीज यहीं पे लिखे हुए हैं। सबसे पहला तो कॉम्पिटिटिव फीस स्ट्रक्चर। आप डिज़ाइन स्कूल में आप देखेंगे तो फीस स्ट्रक्चर बहुत हाई होता है और बहुत सारे बच्चे जो कोशिश करते हैं जाने के लिए उनको नहीं मिलता है एंड उनमें हुनर होता है लेकिन वो नहीं जा पाते हैं। So competitive fees structure. Second भी है, हम लोग strong industry and academia liaison. मैंने आपको जैसे बताया पहले भी कि हम लोग एकेडमिक्स में से भी बहुत ऐसे एमिनेंट पर्सनल जो, अ, टीचर्स हैं उनको लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि, अ, बच्चों को बहुत अच्छा इनपुट मिले और बहुत अच्छा सीख के जाएं बच्चे। और हम बहुत सारी चीज़ें, बहुत नई-नई चीज़ें भी इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं हमारे टीचिंग में, जैसे कि फिल्म क्लब, बच्चों को डिज़ाइन से रिलेटेड फिल्म्स दिखाई जाएंगी ताकि उनका दिमाग खुले, वो अलग एक तरीके से आउट ऑफ बॉक्स सोच सके। क्योंकि एक स्टीरियोटिपिकल वे से हम सिखाएंगे तो डिज़ाइन कोई नहीं सीख सकता, तो एक अलग तरीके से बच्चों को डिज़ाइन सिखाने की कोशिश है यहाँ पे। और उसके अलावा एक्सपीरियंस, जो जितना आप हाथ से चीज़ों को एक्सपीरियंस करेंगे, महसूस करेंगे, आपको वो चीज़ें उतनी अच्छे से समझ में आएंगी। So experiential learning is one very important aspect. Apart from that workshops होंगे, इंटर वर्कशॉप और interaction right from grass root level, कारीगर जो होते हैं, जो कलाकार होते हैं, जो आर्टिजन्स होते हैं, उनसे लेके डिज़ाइनर्स तक हम सबके साथ बच्चों का इंटरेक्शन करवाएंगे। सो, वो बच्चे, बच्चों को समझ में आना चाहिए कि अगर हमारे पास एक कलाकृति आती है, एक आर्टिफैक्ट आता है, तो उसके पीछे कितनी मेहनत जाती है एक आर्टिजन की। और एक बहुत बड़ा गैप है जो क्राफ्ट है और डिज़ाइन के बीच में जो एक गैप है, उसको फिल करने की हम कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि जब वो आर्टिजन के पास होती है वो चीज़, वो अपने तरीके से बनाता है और डिज़ाइनर अपने तरीके से बनाता है, बट आर्टिजन और क्रा-, डिज़ाइनर को साथ में अगर ले आए तो क्या बन सकता है, तो वो एक कोशिश है।
मैंने ये देखा है ओवर द इयर्स कि जितने भी यूनिवर्सिटीज़ अराउंड द वर्ल्ड है उनको सिर्फ जॉब सीकर्स क्रिएट करना है, मतलब कि कोर्स खत्म होने के बाद नौकरियां ढूंढो बस। बट वो अप्रोच काफ़ी गलत है और ख़ासकर हमारी जैसी कंट्री जहाँ पे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं, हमें जॉब सीकर्स नहीं बनना है, हमें जॉब क्रिएटर्स बनना है। अब ये जो कोर्स है बैचलर्स ऑफ डिज़ाइनिंग, इसमें जो स्पेशलाइजेशंस है जैसे इंटीरियर डिज़ाइनिंग है, प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग है, फैशन और ग्राफिक, इसमें बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि बच्चे कहीं ना काम करते हुए खुद का ब्रांड एस्टैब्लिश कर सकते हैं। आप देखो जितने भी फैशन ब्रांड्स की बात करो ऑल ओवर द वर्ल्ड, हम जो बात करें वर्साची है या अरमानी है, ये सारे फॉरेन ब्रांड्स हैं। तो बहुत एक बड़ा वाइड मार्केट अवेलेबल है इंडिया में, जहाँ पे बच्चे एक तो ये डिज़ाइन सीखेंगे और वो डिज़ाइन प्रोडक्ट्स, फैशन डिज़ाइन के प्रोडक्ट्स बनाएंगे और उसमें जो ब्रांडिंग होती है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगर वो ब्रांडिंग क्रिएट कर सके तो ना कि किसी पॉपुलर ब्रांड में वो काम करेंगे, बल्कि अपना खुद का ब्रांड क्रिएट करेंगे जिसमें वो खुद का ब्रांड बना के मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं और उससे उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी to become a job creator. वो एक सक्सेसफुल ब्रांड अगर लॉन्च करते हैं उसके बाद वो बहुत सारे लोगों को अंदर एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। तो हमारा जो पर्पस है वो ये है कि हमारे यहाँ पे बी, बी डिज़ाइन करने के बाद बच्चे कहीं और जाके जॉब ना करें, वो आपका खुद का ब्रांड इस्टेब्लिश करें। तो जो ये प्रोडक्ट्स जैसे प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग है, इंटीरियर डिज़ाइनिंग है, इसमें बच्चे जो टेक्निकल नॉलेज है वो मिलने के बाद वो खुद का एक ब्रांड इस्टेब्लिश करेंगे और अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करेंगे और लोगों के लिए कि वो वहाँ पे जाके एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकें। तो it is not a job oriented course, it is an entrepreneurship oriented course, जहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में भी हम उनको ऐसा नॉलेज क्रिएट करेंगे ताकि वो कहीं जाके जॉब ना करें बट खुद का ब्रांड एस्टेब्लिश करें।
आम आदमी पार्टी की सांसद स्वाति मालीवाल के आरोप के बाद अरविंद केजरीवाल के पीए बिभव कुमार को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। आप सांसद स्वाति मालीवाल से सीएम हाउस में मारपीट के आरोपी अरविंद केजरीवाल के पीए बिभव कुमार को दिल्ली पुलिस ने आज शनिवार को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस उन्हें पूछताछ के लिए दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट पर सिविल लाइन थाने ले आई। पूछताछ के बाद विभव को तीस हजारी कोर्ट में पेश किया गया, जहां उनकी अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी गई। स्वाति मालीवाल 13 मई को अरविंद केजरीवाल से मिलने सुबह करीब 9 बजे सीएम हाउस पहुंची थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि उस दौरान विभव कुमार ने उनके साथ मारपीट और बदसलूकी की, उनके कपड़े तक फट गए थे। स्वाति ने 16 मई को शाम सवा छह बजे दिल्ली पुलिस में एफआईआर करवाई थी। 17 मई को रात 12 बजे के आसपास दिल्ली पुलिस ने एम्स में मालीवाल का मेडिकल करवाया था। शनिवार को रिपोर्ट आई जिसमें मालीवाल की आंख और पैर में चोट के निशान मिले। रिपोर्ट आने के कुछ घंटे बाद ही दिल्ली पुलिस सीएम हाउस पहुंची और विभव कुमार को अरेस्ट कर लिया गया।
गुजरात के भरूच जिला के झगड़िया के गांव में किसानों ने विद्युत विभाग के कार्यालय पर हल्ला बोल किया। झगड़िया में बिजली कंपनी अंतर्गत आने वाले कई गांव में किसानों को सुचारू जल आपूर्ति नहीं हो रही है, जिससे किसानों को खेती में दिक्कतें आ रही है। पिछले दिनों आए चक्रवात के बाद कई घंटे बिजली गुल रही। ऐसे में इस मामले किसानों ने बिजली विभाग के कार्यालय पर हल्ला बोलकर सुचारू बिजली आपूर्ति की मांग की है।
વાવાઝોડું જનનું આવ્યું છે ને ત્યારનું રાણીપુરા ફીડર ટોટલી બંધ છે. પાંચ દિવસથી વીસ મિનિટ બી લાઇટ એ લોકો આપી નથી. નથી એ લોકો ઝાડનું મેન્ટેનન્સ કરતા કે કોઈ મેન્ટેનન્સ કરતા નથી એ લોકો, બરાબર? વાયરિંગનું બી કોઈ મેન્ટેનન્સ નથી એ લોકોનું. અમે વારંવાર રજૂઆત કરી તો બી અમારો કોઈ જવાબ મળતો નથી. અમને કમ્પ્લેનમાં બી કમ્પ્લેન બી અમારી ઉઠાવતા નથી. હમણાં રૂબરૂમાં રહે તો બી સાહેબ હમણાં હાજર નથી.